Hello everyone, I am Riddhiron, you watching sky is the limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। जो जो makaut students है उनको अभी बहुत ही टेंशन है कि उनका एग्जाम कैसे होगा, ऑनलाइन में या फिर 50-50 मार्क्स डिवीजन उनका हो जाएगा, क्योंकि ऑफलाइन एग्जाम होगा ये चांस बहुत ही आप लोगों का कम है। क्यों कम है वो भी मैं डिस्कस करूंगा। तो ये जो आपको अंदर कंफ्यूजन है कि ऑनलाइन अगर एग्जाम हुआ तो कैसा हो सकता है, कैसा मार्क्स आ सकता है, और अगर आप बोल सकते हैं 50-50 मार्क आप लोगों का डिवाइड हो गया तो आप लोगों के लिए अच्छा है। तो दोनों में से कौन सा अच्छा है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, एंड फाइनली कौन सा हो सकता है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना, और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको makaut रिलेटेड कोई भी वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं आप लोगों का ऑफलाइन एग्जाम क्यों नहीं हो सकता। देखिए आप लोगों का ऑफलाइन एग्जाम होने का चांस बहुत ही कम है। इसका एक रीज़न मैं बताता हूँ। एक रीज़न है, कुछ दिन पहले एम्स का जो आप बोल सकते हैं डायरेक्टर है, उन्होंने बोला है कि जून एंड जुलाई ये दो जो महीना है, ये दो महीना इंडिया के लिए बहुत ही वाइटल होने वाले हैं और केसेस बढ़ भी सकता है ये जून और जुलाई महीने में अगर ठीक ठाक सावधानियाँ नहीं ले जाए। तो आप ये बोल सकते हैं जून और जुलाई महीने में ये अगर इंडिया का कॉन्सेप्ट रहा तो कॉलेज एंड स्कूल ओपन होने का चांस, फिर से रीओपन होने का चांस बहुत ही कम है। तो मैं बोल सकता हूं कि ऑफलाइन एग्जाम होने का चांस आप लोगों का बहुत ही कम है। बहुत ही मुश्किल से आप लोगों का जो एंट्रेंस एग्जाम है वो लिया जा रहा है, ना कि जून महीने में, जुलाई महीने में, बहुत ही मुश्किल से। तो कैसे आप सोच सकते हैं कि आप लोगों का जो एग्जाम है जुलाई में हो सकता है? बहुत ही कम चांस है आप लोगों का ऑफलाइन एग्जाम जुलाई में हो। तो ऑफलाइन एग्जाम अगर हम छोड़ दे तो बाकी दो बचता है, एक है ऑनलाइन एग्जाम और एक है 50-50 मार्क, मार्क्स डिवीजन। तो फर्स्ट जो 50% है वो आएगा आपका प्रीवियस सेमेस्टर से, एंड जो सेकंड 50% मार्क्स है वो आपका आएगा इंटरनल आपका एग्जाम्स, इंटरनल असेसमेंट्स, उसके साथ साथ असाइनमेंट्स, कॉल आप बोल सकते हैं क्लास, उसके बाद अटेंडेंस, ये सब चेक करके बाकी 50% मार्क्स आपको दिया जाएगा। तो ये दोनों में से कौन सा किसके लिए अच्छा है वो हम लोग जानेंगे। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि 50-50 अगर मार्क्स डिवीजन हो जाए तो हम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है। वो कॉन्सेप्ट आपका सबसे बड़ा गलत कॉन्सेप्ट है। क्यों मैं बोल रहा हूं आपको, देखिए सपोज पकड़ लीजिए आप, अ, चाह रहे हैं कि आपके एरिया में पकड़ लीजिए नेट प्रॉब्लम या फिर नेटवर्क्स, अ, अ, बहुत ही डाउन है और आप कोई भी क्लास नहीं कर पा रहे, किसी से कनेक्शन नहीं कर पा रहे, तो आप सोच रहे हैं कि ऑनलाइन एग्जाम ना हो तो मेरे लिए अच्छा है। ठीक है, अच्छा है। क्यों अच्छा है कि आपको एग्जाम नहीं देना पड़ेगा, ये जो नेटवर्क प्रॉब्लम है ये आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। पर देयर इज अनदर प्रॉब्लम, जो कि अगर आपको 50-50 मार्क्स मिल जाए तो वो 50 मार्क्स जो आपका प्रीवियस सेमेस्टर से लिया जाएगा, अगर प्रीवियस सेमेस्टर में आपका मार्क्स खराब आए तो इस सेमेस्टर में भी आपका एस जी पी ए खराब आएगा, जो कि आपको समझना है। सिर्फ ये एकदम आप ब्लाइंड फोल्ड होके आप ये नहीं बोल सकते कि आपका, अ, 50% अगर मार्क्स डिवीजन हो जाए तो हम लोगों के लिए अच्छा है। ऑनलाइन एग्जाम होने से ये आपका जो प्रॉब्लम्स है ये नहीं होगा।
तो बहुत सारा चीज़ आप बोल सकते हैं makaut से सोचा जा रहा है, ना कि ऐसे ही आपको नोटिस निकाल देगा कि 50-50 परसेंट आपका मार्क्स लेके एग्जाम का रिजल्ट निकल जाएगा। तो जो स्टूडेंट्स रूरल एरिया में है, जिनका नेट प्रॉब्लम है, उनके बात मैं समझता हूँ वो ऑनलाइन एग्जाम क्यों नहीं चाह रहे, पर यह भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा अगर 50-50 मार्क्स डिवीजन हुआ तो 50% मार्क्स आपका प्रीवियस सेमेस्टर से लिया जाएगा। अगर प्रीवियस सेमेस्टर आपका खराब हुआ था तो ये सेमेस्टर भी आपका खराब हो सकता है। तो ये रिस्क अगर आप लेना चाहते हैं तो आप सपोर्ट कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं 50-50 मार्क्स डिवीजन को। अदरवाइज अगर ऑनलाइन एग्जाम हो तो आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होगा, क्योंकि आप घर बैठे ऑनलाइन एग्जाम देके मार्क्स पा सकते हैं। पर अगर 50-50 मार्क्स डिवीजन हो तो आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, जो करेगा कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी करेगा। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि 50-50 मार्क्स डिवीजन हो तो मैं जो रूरल एरिया का स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक चीज़ बोलना चाहूँगा। अभी जो आप लोगों का एग्जाम हो रहा है, सपोज पकड़ लीजिए मिड सेम किसी किसी का ऑलरेडी सपोज मैक्सिमम कॉलेज का हो गया है, पर अभी जिनका नहीं हुआ है वो बहुत अच्छे से दीजिए। आपका जो वाइवा एंड प्रैक्टिकल्स एग्जाम हो रहा है कॉलेज में वो बहुत अच्छे से दीजिए, ट्राई कीजिए बहुत ही अच्छा हो, क्योंकि वो मार्क्स आपका 50% में आएगा जो कि इस साल का है। तो अगर प्रीवियस ईयर्स का आपका आप बोल सकते हैं 50% में आपको उतना अच्छा मार्क्स नहीं मिल रहा क्योंकि रिजल्ट आपको उतना अच्छा नहीं हुआ था, अगर इस साल का आपका 50% जो आपका मार्क्स डिवाइड होगा फिर कैलकुलेट किया जाएगा, ये 50% में अगर आपको ऑलमोस्ट फुल मिल जाए तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट हो सकता है। तो मैं बोलूँगा अगर पिछले सेमेस्टर आपका खराब हुआ था तो ये सेमेस्टर का अभी तक जो जो एग्जाम्स हो रहा है, वाइवा हो रहा है, प्रैक्टिकल्स हो रहा है, वो ट्राई कीजिए कि बहुत ही अच्छे से दिया जाए। जो स्टूडेंट सोच रहे हैं कि वाइवा कैसे दे, हम लोगों का तो नेट ही खराब है, मीटिंग ऐप्स नहीं चल रहे, तो उनके लिए बोल देता हूँ कॉलेज में बात कीजिए, कॉलेज के टीचर्स आपको कांटेक्ट कर सकते हैं फ़ोन नंबर में, फिर फ़ोन से आप भी वाइवा दे सकते हैं। तो ये मत सोचिए आपके लिए कोई भी हेडेक क्रिएट किया जा रहा है, आपको हेल्प करने के लिए इतना टाइम लिया जा रहा है makaut से। तो makaut ये सोच रहा है कि कैसे किया जाए, इसके लिए थोड़ा टाइम जा रहा है, ना कि ऐसे ही इंप्लीमेंट कर दे कि 50-50 मार्क्स आप लोगों का डिवाइड होगा। तो आप makaut को भी थोड़ा टाइम दीजिए, उनको भी थोड़ा टाइम लगेगा, उनको एक वीक, मुझे लगता है एक वीक के अंदर आपको मिल जाएगा, तो उतना टाइम आप वेट कीजिए। तब तक के लिए मैं बोलूँगा इस ऑनलाइन एंड जो 50-50 मार्क्स डिवीजन है दोनों के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। इससे क्या होगा, इससे आपका ही अच्छा होगा। कोई भी हेडेक लेने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज़ जो किया जाएगा makaut से बोलिए अदर यूनिवर्सिटीज़ जो करेंगे वो स्टूडेंट्स के हित में ही किया जाएगा। स्टूडेंट्स के ख़राब सोच के या स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम्स ना समझ के कोई भी डिसीजन नहीं लिया जाएगा। इसलिए जो हेडेक है आपके अंदर, जो सोच रहे हैं बार बार कि क्या होगा क्या होगा, कॉन्फ्यूज्ड फील कर रहे हैं, ये बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि जो होगा स्टूडेंट के हित में ही किया जाएगा। तो यही था आज का वीडियो। मुझे लगा कि ये बेसिक जो कॉन्सेप्ट है ये मैं आपका क्लियर कर दूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये ऐसे ही सोच रहे हैं कि 50-50 मार्क्स डिवीजन हो जाए। तो ये जो चीज़ आपको सोचना था, समझना था, मैंने आपको समझा दिया। अब आपको जो लग रहा है आप वो सोच सकते हैं, और हेडेक बिल्कुल मत लीजिए, makaut का फाइनल नोटिस का वेट कीजिए, आप लोगों का हर एक डाउट क्लियर हो जाएगा। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मस्त बताना। वीडियो अच्छा लगा तो कर देना लाइक, शेयर मस्ट करना, और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको makaut related, other university related कोई भी वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो का यही पेंट करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।